शायना इंसी से मैं पहले ये पूछ लेती हूँ आप में से कितने नेताओं ने कश्मीरी पंडितों को रीच आउट किया है पिछले दिनों वो सीधा सवाल आपसे पूछ रही है बुद्धा फिल्म है या कश्मीरी पंडितों की आज खालत दो हजार चौदा से मैं पिछले दिनों की क्यों बात कर रही है खालत के लिए बहरतिया जंता पार्टि ने क्या किया है कश्मीरी पंडित के लिए ये भी तो उजागर कीजिए Abrogation of Article 370 की बात कीजिए आपने एक फिल्म की जकर की है ये लैपेट जी जो हैं जो आते हैं और सोचते हैं वो अपना प्रपगांडा चला सकते हैं भारत में This is totally shameful चार जूरी के मिंबर्स थे उनको किसी ने पुरतिकिया नहीं दी आपको पसंद आया नहीं पसंद आया The theatrics or the technical analysis aesthetic quality socio-cultural relevance of the film was not to be indulged in as a political comment आप सुनिये इस्राइल के ambassador का comment वो बोलते हैं कि उनको शर्म होती है कि वो यहां आके अपना agenda चला रहे हैं और ये विदेश के जो लोग आते हैं और सोचते हैं कि वो प्रतिक्रिया दे सकते हैं कश्मीर फाइल दिखा क्या रहा है दिखा रही है कि कश्मीरी पंडित के साथ क्या व्यथा थी क्या हुआ और क्यों गुनेगार थे और कौन जिमेदार थे कौन थे ये आतंकवादी कहां था पाकिस्तान का हाथ ये सब चीजों के उपर उनको जो नहीं पता है भारत के जियो पिलिटिकल कॉमेंटरी करने के लिए वो आये हैं इस इफी के बॉर्ड पे तो मैं पूछना चाहती हूँ अंजिना जी चार जूरी के मेंबर्स थे उन्होंने कोई टिपनी नहीं की अचानक से वो करें और अफसोस की बात ये है कि जब विदेश की इंटरनाशनल मीडिया कहीं कभी कबार हमने देखा है कि BBC का अजेंडा होता है कहीं और कोई अंतराश्रिय ब्राड कास्टिंग एजिंसी का अजेंडा होता है यहां तो एक फिल्म क्रिटिक के रूप में उन उनके अंबसडर ने क्या कहा उनों ने कहा के इस इन सेंसितिव और प्रिजंटिस तो स्पीक अपाट इस्टोरिक इंट्री इंट्री इवेंट और ये व्यक्ति जो सोचते हैं कि वो आके अपने टीयारपी के लिए या अपने अबनोक्षिस कॉमेंट्स लेंगे और भारत की जनता चुप रहने वाली है भारते जनता पार्टी को जो करना है एक राजनेतिक रूप पे अलग प्रश्न है यहां इफी पे आप जूरी के रूप में आते हैं और फिर आप ऐसे टिपनी देते हैं भारत के इतिहास न जानत ऐसे हुए यह अलग बात है और रही बात कशमीरी पंडितों या जमुकश्मीर के लिए लेकिन शाहिस कंश्मीरी पंडितों की वापसी का घाटी में वापसी तो छोड़िये ऐसी परिस्तिया बन रही है शोपिया जैसे हिलाकों में हत्याओं के बाद कि जो एक दो परिवा सरकार है वो भी पलायन की सोच रहे यह किसकी जवाब देही जवाब कश्मीर फाइल को सपोर्ट करेंगी तो पलटके यह सवाल आप से पूछा चाहेगा आप सरकार है छोटा सा जवाब देखे एक्जोडिस हुआ कश्मीरी पंडित का लेकिन फिस असिमिलेशन भी तो हुआ है और आप सब जानते हैं आप अनुपंखेर जी का बयान पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने आज प्रोटाइगनिस्ट ऑफ दो फिल्म क्या काहा है हॉलकास्ट भी तो हुआ ही था राइट आप इन सब चीजों पे जाके टिपनी कर रहे हैं एक राजनेतिक दुरुष्टी से एक फिल्म क्रिटिक के रूप में ये अलग-अलग बाते हैं एक राजनेतिक पार्टी क्या कर रही है अपने आवाम के लिए और कैसे पंडितों को शक्षम कर रहे हैं ताकि वो वापस जाके वहां एक व्यवसाय के साथ आत्मनिर्भर बनें उनको सुरक्षा मिले उनको शिक्षा मिले ये सब चीजों के उपर आबाते जनता पार्टी क कोई फिल्म के उपर या अपने पुलिटिकल कॉमेंटरी के उपर जो उनको अभ्यास नहीं है मेरा लिमिटेट पॉइंट यही है